नमस्कार दोस्तों, आयुर्वेदिक श्रृंखला को आगे बढ़ाते हुए आज हम फिर आपके लिए लेकर आए हैं एक और चमत्कारिक औषधि पौधा। ये जो पौधा आप देख रहे हैं, ये देखिए, ये इसका फूल है, ये सफ़ेद सफ़ेद होता है और इस फूलों में बीज भी होते हैं जो बाद में आएंगी और ये इसके पत्ते हैं, ये देखने में बहुत ही सुंदर लगता है। यह दो तीन प्रकार का होता है। इसका नाम है भृंगराज, भिंग भृंगराज या भांगरा आदि नाम से यह जाना जाता है। सफ़ेद भृंगराज होता है, काला भृंगराज होता है और पीला भृंगराज होता है। आधुनिक युग में आजकल सफ़ेद और पीला भृंगराज तो देखने को मिलता है, लेकिन काला भंगरा यानी कि काला भृंगराज प्रायः लुप्त हो चुका है, इसकी प्रजाति अब नष्ट हो चुकी है। लेकिन ये जो भृंगराज आप देख रहे हैं सफ़ेद वाला, ये बहुत ही अच्छा काम करता है और ये औषधि गुणों से भरपूर है। दोस्तों, जहाँ पर नम वाली भूमि होती है अर्थात पानी वाले स्थान होते हैं, जैसे उत्तर प्रदेश, बिहार, यहाँ पर ये ज़्यादातर भृंगराज मिलता है और जहाँ पर ये पानी वाली व्यवस्था ज़्यादा होती है वहाँ पर मच्छर भी ज़्यादा पनपती हैं और वहाँ पर एक ज़्यादा बीमारी पनप रही है जिसे कहा जाता है फाइलेरिया, हाथी पाँव जिसे बोला जाता है, जिसे फाइलेरिया बोला जाता है। इसलिए कुदरत ने जहाँ जहाँ ये प्रकोप ज़्यादा होता है वहाँ वहाँ पर ये भृंगराज भी पैदा कर दिया है। इस भृंगराज का प्रयोग करके फाइलेरिया में लाभ पाया जा सकता है। अभी मैं तोड़ के दिखा रहा हूँ, अभी छोटा छोटा है तो आपको नज़र नहीं आता होगा, इसलिए मैं इस तोड़ को दिखा रहा हूँ। ये देखिए, ये भृंगराज है और ये भांगरा है। ये आयुर्वेदिक औषधि में बहुत ही अच्छा काम करता है और अच्छे अच्छे योगों में यह डाला जाता है। दोस्तों, इस भृंगराज को, इस भृंगराज के प्रयोग से आप अपनी बाल काले कर सकते हैं। आप अनेक अनेक तरह तरह की अपनी भृंगराज के प्रयोग से औषधियाँ बना सकते हैं। वह औषधियाँ कैसे बनाएंगी मैं समय समय पर वीडियो लाता रहूँगा, लेकिन अभी फ़िलहाल मैं आपको बता दूं कि किस तरीके से आप भृंगराज का प्रयोग करके फाइलेरिया को और जिसे हाथी पांव कहा जाता है उसको लाभ पा सकती है या उसको दूर कर सकती है। दोस्तों, जो ये भृंगराज दिखाई दे रहा है, इस भृंगराज के पंचांग का स्वरस लीजिए। स्वरस का मतलब जो अभी मैंने ये तोड़ के दिखाया है, सभी को इसको तोड़ लीजिए और या उखाड़ लीजिए जड़ से और इसी जड़ों को धो लीजिए, इसमें मिट्टी ना रहे और बगैर पानी डाले ही पीसना है। तो कैसे पीसेंगे, तीनों औषधियाँ साथ में लेनी है। भृंगराज पंचांग ताज़ा और नीम की पत्ती ताज़ा और सेहुंड के पत्ते ताज़ी, इन तीन औषधियों को लेना है, हरी लेनी है, ताज़ी ही लेनी है। तो भृंगराज पंचांग हरा, नीम की पत्ती हरी और सेहुंड की पत्ती हरी, इन तीन पत्तों को बराबर की मात्रा में लेकर के आप बगैर पानी डाले ही किसी सिलबट्टी की सहायता से या किसी अन्य औजार की सहायता से महीन से महीन चटनी की से भी महीन पीस लें और पीस करके कपड़े में रख करके आप इसे निचोड़ करके इसका जो रस निकले उसे निकाल लें और फिर इस गाढ़े गाढ़े रस को आप अपने उस हाथ में रख मलिए या उस पैर में मलिए या उस अंग में मलिए जहाँ पर आपको हाथी पाँव है, जहाँ पर आपको फाइलेरिया है। अगर आप ऐसा प्रयोग निरंतर करते रहेंगे तो आपका हाथी पाँव जो बढ़ रहा है, जो फाइलेरिया बढ़ रहा है, वह उसकी वृद्धि रुक जाएगी। अगर आप इसका सोरस प्रयोग नहीं करना चाहते तो आप इस भृंगराज के पंचांग को ले लीजिए, नीम के पत्तियों को ले लीजिए और सेंध की पत्तियों को ले लीजिए और इनको महीन से महीन कूट पीस करके चटनी से भी महीन पीसिए और फिर जो इसके पिसा हुआ जो भाग है, जो लुगदी की भांति है, वो लुगदी की भांति वैसा का वैसा चटनी की भांति अपने अंग में रखिए जहाँ पर फाइलेरिया है। तो उस, उसको रखने से ही आप अगर ऐसा निरंतर रोजाना करते हैं, सुबह रख लीजिए, चार पाँच घंटा रखा रहने दीजिए, एक दो घंटे, और रात को रख लीजिए तो रात भर रखा रहने दीजिए। ऐसा अगर आप प्रयोग करते हैं तो ऐसा प्रयोग करने से आप फाइलेरिया की वृद्धि रोक देंगे, जिसे हाथी पांव कहते हैं, वो भी बढ़ना रुक जाएगा और धीरे धीरे करके आप उसको लाभ प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों ये था भृंगराज का फाइलेरिया यानी कि हाथी पांव में प्रयोग। दोस्तों ये हाथी पांव आजकल बहुत बढ़ रहा है, फाइलेरिया बहुत बढ़ रहा है, इसलिए आप इस भृंगराज का और इसके साथ जो मैंने सहायक औषधियाँ बताई हैं, नीम और सेवंड पत्र, इनका प्रयोग करके आप फाइलेरिया को रोक सकते हैं, फाइलेरिया से लड़ सकते हैं। दोस्तों पुनः सुन लीजिए, भृंगराज पंचांग हरा, नीम पत्र हरे और सेवन पत्र हरे, इन तीनों पत्तों को चटनी से विभाति महीन से महीन पीस लें और पीस करके या तो वैसी की वैसी अब चटनी की तरह लुगदी बनाकर अंग पर रखें। अगर ऐसा ही रखना चाहते तो कपड़े छान के इसका सोरस मलें। कोई भी प्रयोग कर सकते हैं, दोनों ही प्रयोग लाभकारी है। ऐसा प्रयोग करेंगे तो आप फाइलेरिया से निजात पा सकते हैं धीरे धीरे। तो दोस्तों ये था फाइलेरिया का प्रयोग और हम इसी तरीका के वीडियो आपके पास लेकर आते रहेंगे और अनेक गुणों से भरपूर जो ये भृंगराज है, इनकी औषधि गुण बताते रहेंगे। और दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे जो लाल बटन दिखाई दे रहा है उसे दबाकर सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों, आज के लिए मेरा यह प्रयोग इतना ही। हम फिर हाजिर होंगे अपनी अगली वीडियो में और भृंगराज के अगले प्रयोगों के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।